सा मैंने आई का स्ट्रक्चर डाउन ड्रॉ किया है। तो इसमें ये मैंने जो आईज़ के ऊपर एक फोल्ड आता है ना आईज़ ओपन करने पर, ये क्रीज बनाने की कोशिश करी है। तो अब मैं आपको बताती चलूँगी कि आईज़ कितने पार्ट्स में डिवाइडेड करनी पड़ती है eye makeup के लिए। तो जो यहाँ पर आई की आईब्रो के पास में एक नीचे बोन होती है, इसको हम बोलते हैं ब्रो बोन, ठीक है। उसके बाद जो ये एक फोल्ड आता है जब हम आई ओपन करेंगे, आप अपने शीशे को लेके बैठिए और देखिए, आप जब आई ओपन करते हैं तो एक फोल्ड बनता है आई के पास, इसको बोलते हैं क्रीज। फिर उसके बाद एक ये लाइन दिख रही है जो हमारी इनमें जो लैशेज जॉइंट है, इस एरिए को हम बोलते हैं, इसको बोलते हैं अपर लैश लाइन। पता है ना लैशेज बोले जाते हैं, तो वही जहाँ लैशेज जुड़े हुए होते हैं उस उस जगह को बोलते हैं अपर लैश लाइन। और यहाँ पे भी हमारे लैशेज होते हैं तो इसको क्या बोलेंगे, लोअर लैश लाइन। ये नाम याद रखना थोड़ा सा ज़रूरी हो जाता है क्योंकि आप इन्हीं नामों को बोलते हैं जब आप मेकअप करते हैं। कोई आपको बोलेगा upper lash line, lower lash line, तो आपको समझ कैसे आएगा कि कहाँ किस चीज़ की बात की जा रही है। तो मेकअप सीखने से पहले आपको ये पार्ट्स के नाम याद होना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए हमारी पहली वीडियो में मैं यही सिखाऊंगी कि आप इन लाइंस को, इन चीज़ों को समझें और तब अपना नेक्स्ट स्टेप पे चलेंगे मेकअप की ओर। पहले आप इन लाइनों को, इन फोल्ड्स को, आईज़ की शेप को ध्यान से पढ़ें। जहाँ पर काजल लगाया जाता है ना, एक ये वाला एरिया जो होता है लैशेस के अंदर जो थोड़ा वाइट दिखाई देता है, इसको बोलते हैं वाटर लाइन। क्योंकि आपने देखा होगा ना आंख के अंदर हल्का सा ये पार्ट रहता है, जब आंसू आते हैं तो यहाँ पे आपके ऐसे आंसू दिखने भी लगते हैं। ये तो मैंने आपको बता दिया मोटा मोटा पार्ट जो आइज़ का होता है। अब हम डीप में चलते हैं थोड़ा सा। जब मेकअप करते हैं तो हमारे को ये जो एरिया है, ये एरिया ब्रो बोन के पास में हाईलाइटिंग का एरिया छोड़ना पड़ता है, ठीक है। इस एरिया को बोलते हैं हाईलाइटिंग एरिया। यहाँ एक आपने देखा होगा ना शिमर सा लगाते हैं, हाईलाइट आते हैं, इसे हाईलाइट करते हैं, ठीक है। उसके बाद जो ये क्रीज है ना, इस क्रीज से थोड़ा सा ऊपर जो एरिया ये वाला रहता है स्पेस, इस स्पेस में हम क्या करते हैं, इस जो स्पेस है इसमें हम क्या करते हैं, हम एक लाइन बनाते हैं क्रीज के ऊपर, और वो लाइन को हमें क्रीज तक फैलाना होता है। जनरली आपने क्रीज लाइन को किसी लाइट कलर से ही देखा होगा, जैसे कि मैं ये ड्रॉ करके दिखा देती हूँ। इसको बोलते हैं क्रीज, इसको बोलते हैं हाईलाइट एरिया, इसे बोलते हैं क्रीज लाइन। और उसके बाद हमारा आ जाता है, इस आई को हमें थ्री पार्ट्स में डिवाइड करना पड़ता है। तो जैसे कि ये हमारा इनर इनर लिड एरिया हो गया, ये हमारा आउटर लिड एरिया हो गया, और ये इतना पार्ट मिडल। अब हम इसको तीन पार्ट में आई को डिवाइड करते हैं फॉर मेकअप, ठीक है। लिड को outer part, middle part and inner part. जब हम मेकअप करते हैं तो हम एक वी शेप यहाँ पे बनाते हैं, इसको बोलते हैं आउटर वी। वो वी शेप कैसी होती है, जब हम लगाते हैं ऐसे ऐसे करके डार्क सा कलर, तो ऐसी वी बनाते हैं। आपने देखा होगा हमेशा कॉर्नर पे एक डार्क कलर से ऐसी वी सी वी बनी हुई सी, इस तरीके से, इसको हम बोलते हैं आउटर वी। फिर हम उस आउटर वी के कलर से एक लाइट कलर यहाँ पे यूज करते हैं, जस्ट उससे लाइट कलर, उसका भी लाइट कलर फिर हम कॉर्नर में यूज करते हैं इनर लिड पर। और इस जो छोटा सा ये है इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं टीयर डक्ट, और इसको हम इनर, इनर कॉर्नर भी बोल सकते हैं। आपने देखा होगा यहाँ पे एक शिमर सा लगा देते हैं हल्का लाइट से कलर का एंड ऑफ द मेकअप, तो ये बहुत ब्यूटीफुल सा लुक देता है। फिर उसके बाद आपने ये भी देखा होगा makeupartist जो करते हैं, यहाँ पे एक काजल लगा देंगे और लैश लाइन, जो लोअर लैश लाइन होती है जहाँ पे हमारे हेयर्स ऐसे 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 होते हैं, वहाँ पे कोई भी कलर का स्मज कर देंगे पूरे लोअर लैश लाइन पे, वो बहुत अच्छा लुक देता है। इस तरीके से स्मज कर देते हैं। और जो ये वाटर लाइन होती है, समटाइम आपने देखा होगा इधर वाइट कलर का आप वो लोग काजल लगाते हैं, वो इसलिए लगाया जाता है कि आईज को थोड़ा सा बड़ा दिखा सकें, ठीक है। अगर इस चीज़ में आपको कोई डाउट आ रहा है तो मुझे पूछें, नेक्स्ट वीडियो में भी मैं आपको समझाने के लिए रेडी हूँ। और इससे बेहतर तरीका मुझे नहीं लगता था मैं और निकाल सकती थी, कोशिश करूँगी और कोई बेहतर तरीका हो तो उस तरीके से भी मैं आपको समझा सकूँ।